नमस्कार दोस्तों, GK Arjun Sir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। RO/ARO exams जिसकी परीक्षा 13 सितंबर को है, तो उसी के परिप्रेक्ष्य में ये वीडियो अपलोड हो रहा है Current Affairs का, और ये चौथा भाग है Current Affairs का, और वो भी अपनी हैंड राइटिंग में, यानी अपने हाथों द्वारा ये नोट्स बनाया गया है जो कुछ इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पिछले वीडियो में बता चुका हूं क्वेश्चन नंबर 45 तक और उसी से आगे 46 तक, और ये क्वेश्चन आपको टोटल 62 तक जाएगा। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 46 है। इसमें मास्टर मा, अ, माइंड मास्टर, माइंड मास्टर प्रसिद्ध पुस्तक किसकी कृति है? तो माइंड मास्टर जो है प्रसिद्ध पुस्तक जो है किसकी कृति है? तो ये है विश्वनाथन आनंद का एवं सुसान निनान का। दोनों लोगों ने मिलकर ये लिखा है पुस्तक, विश्वनाथन आनंद एवं सुसान निनान की राइटर है किसके? माइंड मास्टर के। क्वेश्चन नंबर 47 है, एग्जाम वॉरियर्स, एग्जाम वॉरियर्स का ब्रेल संस्करण किसके द्वारा जारी किया गया? तो एग्जाम वॉरियर्स का ब्रेल संस्करण यानी अंधे व्यक्ति को पढ़ने के लिए यह पुस्तक लॉन्च की गई थी। तो इसका जो है बेल, अ, ब्रेल संस्करण जो है किसके द्वारा जारी किया गया? तो ये जारी किया गया था थावर चंद गहलोत, थावर चंद गहलोत जो केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री हैं वर्तमान में ये, और ये जारी किए थे 18 दिसंबर 2019 को। क्वेश्चन नंबर 48 है, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस सम्मान 2020 किसे प्रदान किया गया? यानी प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस सम्मान 2020 किसे प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया था किसे? मीडिया को। आंसर हो जाएगा इसका मीडिया को। क्वेश्चन नंबर 49 है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 29 दिसंबर 2019 को किसे 2019 का दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया? तो ये सम्मानित किए थे किसे? तो ये सम्मानित किए थे अमिताभ बच्चन को। और इससे पहले अगर पूछता है 2018 का, तो 2018 का विनोद खन्ना को दिया गया था। और दादा साहेब फाल्के पुरस्कार के तहत 10 लाख की जो है नगद राशि दी जाती है।
क्वेश्चन नंबर 50 है, इंदिरा गांधी विज्ञान पुरस्कार 2020 2 जनवरी 2020 को किसे प्रदान किया गया? तो इंदिरा गांधी विज्ञान पुरस्कार 2020 जो 2 जनवरी 2020 को किसे प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया था आर रामानुजन। आर रामानुजन को, ये चेन्नई के हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2 जनवरी 2020 को किसे राज्य, किस राज्य वर्ष 2019 के लिए कृषि कर्मण पुरस्कार 2019 प्रदान किए? यानी किस राज्य को जो है वर्ष 2019 के लिए एक नया पुरस्कार है कृषि कर्मण पुरस्कार 2019 प्रदान किए। तो ये प्रदान किए थे छत्तीसगढ़ राज्य को। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सर्वाधिक खाद्यान्न उत्पादन के किया गया था, इसलिए ये पुरस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दिया गया। क्वेश्चन नंबर बावन है, सतहत्तरवां गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स 2020 का किस फिल्म को दिया गया है? तो सत्रहवां जो है गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2020 का किस फिल्म को ले दिया गया है? तो यह फिल्म का नाम है 1917। फिल्म का नाम है 1917, एक ड्रामा पिक्चर है और इसके निर्देशक हैं सैम मेंडिस। और यह पुरस्कार वितरण किया गया था लॉस एंजलिस जो यूएसए में पड़ता है, वहाँ से ये पुरस्कार वितरण किया गया था। सतहत्तरवां गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2020, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। तो फिल्म का नाम था 1917, ड्रामा ये पिक्चर है और इसके निर्देशक अगर पूछता है तो सैम मेंडिस हैं। और कहाँ से पुरस्कार वितरण किया गया तो लॉस एंजलिस यूएसए से। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, लोकमान्य तिलक नेशनल पत्रकारिता पुरस्कार 2019 प्रदान किया गया है। किसे प्रदान किया गया है? लोकमान्य तिलक नेशनल पत्रकारिता पुरस्कार 2019 प्रदान किया गया है। किसे प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है जागरण समूह के एडिटर इन चीफ किसको? संजय गुप्ता को। किसको प्रदान किया गया है? जागरण समूह के एडिटर इन चीफ कौन है? संजय गुप्ता। इनको ये पुरस्कार दिया गया है, लोकमान्य तिलक नेशनल पत्रकारिता पुरस्कार। क्वेश्चन नंबर चौवन है, फिल्म से है ये क्वेश्चन। छाछठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने 23 दिसंबर 2019 को नई दिल्ली में पुरस्कार वितरण किए, जो इस प्रकार है। तो चलिए इसमें देखते हैं, इसमें कई क्षेत्रों में पुरस्कार दिया जाता है। ये राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार है जो इस बार उपराष्ट्रपति द्वारा दिया गया पुरस्कार। ये छाछठवें क्रम में भी पूछ सकता है कि इस बार जो पुरस्कार दिया गया राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार चौथा था, तो छाछठवें पुरस्कार था। और इसमें कई श्रेणी में पुरस्कार दिया जाता है। तो सबसे पहले देख लीजिए, सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय, सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म के लिए किस फिल्म को पुरस्कार मिला है, तो ये है बधाई हो। और सर्वश्रेष्ठ पिक्चर फिल्म के लिए अगर पूछता है तो हेलारो, ये गुजराती पिक्चर है हेलारो। और सामाजिक मुद्दों पर बनी सर्वश्रेष्ठ फिल्म का नाम है पैडमैन। इसके बाद देखिए नीचे इसमें सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार किसको दिया गया है, तो ये दिया गया है आदित्य धर को। उरी द सर्जिकल स्ट्राइक के पिक्चर के निर्देशन किए थे। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया है, तो ये पुरस्कार दिया गया है आयुष्मान खुराना को। एक और हैं विक्की कौशल, दो लोगों को संयुक्त रूप से सर्वश्रेष्ठ एक्टर या सर्वश्रेष्ठ हीरो या सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है। तो आयुष्मान खुराना को अंधाधुन पिक्चर के लिए दिया गया है जो उसमें अच्छा एक्टिंग किए थे, और विक्की कौशल को उरी पिक्चर के लिए, या इसी का नाम है द सर्जिकल स्ट्राइक के लिए, जो अच्छा सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किए उसमें अभिनेता के रूप में। और इसके बाद देखिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसको दिया गया है, तो ये दिया गया है कीर्ति सुरेश को, और पिक्चर का नाम है महानती, ये तेलुगु फिल्म है। नेक्स्ट है पर्यावरण संरक्षण के लिए सर्वश्रेष्ठ, यानी पर्यावरण पर पिक्चर एक बनी है जो सबसे अच्छी पिक्चर थी या सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन थी, तो वह है पानी। पिक्चर का नाम है पानी, जो मराठी भाषा में बनी थी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 55, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2019 की घोषणा 18 दिसंबर 2019 को की गई, जो इस प्रकार है। तो किस रचनाकार को, किस पुस्तक और किस भाषा के लिए पुरस्कार दिया गया है, घोषणा किया गया है कि दिया जाएगा, तो ये घोषणा किया गया है, दिया चुका है, वर्तमान में हालांकि दिया जा चुका है। तो नंद किशोर आचार्य को, इनकी पुस्तक है छीलते हुए अपने को, और ये हिंदी भाषा में है। दूसरे थे शशि थरूर, और इनकी पुस्तक है एन ईरा ऑफ डार्कनेस, अंग्रेजी भाषा में है। और तीसरे हैं चो धर्मन, ये सूल इनकी पुस्तक का नाम है, ये तमिल भाषा में है। और पन्ना मधुसूदन मधुसूदन, और इनकी पुस्तक का नाम है प्रज्ञा चसुखड़म, ये संस्कृत के लिए दिया गया है। सफ़ी किदवई, इनकी पुस्तक का नाम है सवनेह ए सर, और ये उर्दू भाषा में है। तो इस प्रकार साहित्य अकादमी पुरस्कार भी पूछता है कभी-कभी एग्जाम्स में। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छप्पन है, किन्हें टाइम पत्रिका द्वारा 11 दिसंबर 2019 को time person of the year 2019 प्रदान किया गया? Time person of the year जो टाइम पत्रिका द्वारा पुरस्कार दिया गया किसे दिया गया? तो ये दिया गया है ग्रेटा थुनबर्ग को, ग्रेटा थुनबर्ग को। और ये कहाँ के हैं? स्वीडन के, ये महिला हैं। और किसके लिए पुरस्कार दिया गया है? क्योंकि पर्यावरण के पक्ष में अपने विचार रखे थी संयुक्त राष्ट्र संघ में, इसके लिए इनको पुरस्कार दिया गया है। क्वेश्चन नंबर संतावन है, लंदन यानी ब्रिटेन में 14 दिसंबर 2019 को मिस वर्ल्ड 2019 का खिताब किन्हें प्रदान किया गया? मिस वर्ल्ड 2019 का खिताब तो ये प्रदान किया गया जमैका, जमैका की टोनी एन सिंह को, टोनी एन सिंह को जमैका की हैं, जमैका, सॉरी ये जमैका है, जमैका की टोनी एन सिंह को। और प्रथम रनर अप के रूप में रही ओफेली मेंजिलो फ्रांस की, और द्वितीय रनर अप के रूप में रही सुमन राव भारत के हैं ये। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, जॉर्जिया यूएसए में 8 दिसंबर 2019 को मिस यूनिवर्स 2019 का खिताब किन्हें प्रदान किया गया? तो मिस वर्ल्ड यहाँ पर है संतावन नंबर पे, मिस यूनिवर्स अंठावन नंबर क्वेश्चन में है। तो मिस यूनिवर्स 2019 के खिताब किसे प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया है जोजी बीनी टुंजी, दक्षिण अफ्रीका की हैं ये। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, महात्मा गांधी के सिद्धांत, आदर्श तथा विचारों का प्रसार करने के उद्देश्य से किस यूरोपीय राष्ट्र ने गांधी सिटीजनशिप एजुकेशन प्राइज की शुरुआत की घोषणा की? ये घोषणा की थी पुर्तगाल ने। आंसर होगा पुर्तगाल ने। क्वेश्चन नंबर साठ है, नुवद भाई चर्चा में क्यों हैं? नुवद भाई चर्चा में क्यों हैं? ये थाईलैंड के हैं, नुवद थाई, भाई नहीं है थाई है। तो नुवद थाई चर्चा में क्यों है? ये थाईलैंड के हैं क्योंकि देखिए इसका आंसर होगा यूनेस्को द्वारा अमूर्त पूर्व सांस्कृतिक विरासत में शामिल होने के कारण। हाईलाइट है ये इस समय। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, चिबरालू, जिसको चिब्रुलू भी कहा जाता है, एक गांव का नाम है, के समाचारों में होने का कारण है। चिब्रालू वाला के देखिए यहाँ पर आंध्र प्रदेश में पड़ता है ये।
तो समाचारों में ये काफ़ी हाईलाइट रहा, तो इसका क्या कारण है, क्यों हाईलाइट था ये? इसका कारण था संस्कृत अभिलेख की प्राप्ति। यहाँ से संस्कृत लेख की अभिलेख की प्राप्ति हुई है। क्वेश्चन नंबर बासठ है और अंतिम क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना द्वारा 18 दिसंबर 2019 को किस स्थान पर एंटी हाईजैकिंग अभ्यास, जिसका नाम था अपहरण, का संचालन किया गया? तो ये संचालन किया गया था कोच्चि में। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।